हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास एट की इंग्लिश के बुक इट्स सो हैपन का chapter three The Selfish Giant.
तो हर दिन दोपहर में क्या होता था कि जो बच्चे थे वो स्कूल से आते थे और जायंट के गार्डन में खेलते थे। वो गार्डन बहुत ही प्यारा था और उसमें अच्छी सी छोटी छोटी सी मुलायम ग्रीन वाली घास थी। उसके साथ घास के साथ साथ ही वहाँ पर ब्यूटीफुल से फ्लावर्स थे। वहाँ पर पीच का ट्री भी था। स्प्रिंग टाइम में वो फूल देता था और फिर ऑटम में वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा मीठे मीठे फल लग जाते थे। बर्ड्स वहाँ पर ट्रीज़ के ऊपर बैठकर गाना गाते थे और बच्चे अपनी गेम खेलते टाइम उसको खेलते टाइम रोककर उनके गाने सुनते थे और कहते थे कि हम कितने खुश हैं यहाँ पर। एक दिन राक्षस वापस आता है। वो सात साल से अपने दोस्त को मिलने गया था। किसको मिलने गया था? कॉर्निश ऑग्री। तो उसके साथ जब वो आता है तो वो बड़ी इसी रफ सी वॉइस में चिल्लाता है कि बच्चे मतलब तुम यहाँ पर क्यों खेल रहे हो, ये गार्डन तो मेरा है। और उन्हें कहता है कि तुम यहाँ से चलो जाओ और यहाँ पर फिर से वापस कभी मत आना। उसके साथ साथ फिर वो अपने गार्डन के आसपास चार दीवारी कर देता है, बड़ी सी वॉल्स लगा देता है और उसके साथ साथ एक बड़े से साइन बोर्ड में क्या लिखता है, नोटिस बोर्ड में क्या लिखता है कि जो अंदर आएगा बिना अनुमति के, जो बिना विदाउट परमिशन अंदर आएगा उसे सज़ा दी जाएगी। उसके बाद वो जो जाइंट था वो बहुत ही ज़्यादा सेल्फिश था, वो सिर्फ अपने बारे में सोचता था। अब जो बच्चे थे उनके पास कोई जगह नहीं थी खेलने के लिए, वो ट्राई करते थे कि वो रोड पर ही खेल पाए, पर जो मिट जो सड़क थी वो भी बहुत ही ज़्यादा डस्टी थी, मिट्टीदार थी और उसमें बहुत ही ज़्यादा पत्थर थे और वो उन्हें पसंद नहीं था। और जो बच्चे थे वो हमेशा सिर्फ अब बात ही करते रहते थे कि हमें जो जायंट का गार्डन था वो कितना ब्यूटीफुल था, हमें वहाँ पर कितनी खुशी होती थी, हम कितने मज़े से खेलते थे। उसके बाद क्या होता है कि जो स्प्रिंग का मौसम आ जाता है पूरी कंट्री में और हर जगह पर छोटे छोटे ब्लॉसम्स आ जाते हैं और छोटे छोटे पक्षी आ जाते हैं। पर सिर्फ जायंट के गार्डन में क्या था, अभी भी विंटर था और बर्ड्स भी वहाँ पर गाना गाने के लिए नहीं आते थे क्योंकि वहाँ पर कोई बच्चे भी नहीं थे। तो फिर जो ट्रीज़ थे और बर्ड्स थे वो दोनों ही बहुत ही ज़्यादा उदास हो गए थे और जो ट्रीज़ थे उन्होंने भी अपने फूल वगैरह उगाना छोड़ दिया था। अब क्या होता है कि एक ब्यूटीफुल सा फ्लावर होता है, वो ग्रास से बाहर आता है और देखता है कि वहाँ पर नोटिस बोर्ड लगा हुआ है। फिर उसे बहुत ही दुख होता है बच्चों के लिए और इसलिए फिर से वो ग्राउंड में चला जाता है सोने के लिए।
जिन लोगों को मज़ा आ रहा था जाइंट के गार्डन में वो थी स्नो एंड फ्रॉस्ट, क्योंकि अब जो स्प्रिंग था वो उसके गार्डन को भूल गया था और वहाँ पर सिर्फ विंटर ही विंटर था। तो जो स्नो था उसने क्या किया कि जो ग्रास थी उसको अपने कपड़ों के साथ, वाइट क्लॉथ के साथ कवर कर दिया और जो फ्रॉस्ट था उसने सारे ट्रीज़ को सिल्वर पेंट कर दिया। उसके बाद फिर वो इनविटेशन देते हैं नॉर्थ विंड को। हमें ऐसे दिखाया हुआ है कि ये असली में मतलब ज़िंदा चीज़ें हैं, पर नहीं, ऐसा नहीं है, वो इनविटेशन नहीं देते। नॉर्थ विंड वहाँ पर आती है और उसके बाद फिर वो भी ऐसी अच्छी ठंडी ठंडी हवाएँ चलनी शुरू हो जाती हैं गार्डन में। उसके बाद फिर वो हेल को भी बुलाते हैं, ओले वगैरह को। तो फिर जो ओले होते हैं वो उसके घर के ऊपर अपने वो मतलब ओले होते हैं तो फिर वो बरसाते रहते हैं, ओले आते रहते हैं और उसके जो महल होता है उसकी रूफ़ के जो बहुत ही ज़्यादा स्लेट्स थे वो टूट जाते हैं। अब आगे रीड करते हैं। अब जो जाइंट होता है उसे समझ नहीं आ रहा होता है कि जो स्प्रिंग है वो इतना लेट क्यों है, स्प्रिंग अभी तक आया क्यों नहीं है। फिर वो क्या करता था, डेली विंडो के पास ही बैठता था और देखता था, पर वहाँ पर वेदर में कोई भी चेंज नहीं आता है। तो फिर वो कहता है कि होप, शायद मैं दुआ करता हूँ कि वेदर में जल्दी ही चेंज आए और स्प्रिंग आ जाए। बट ना ही स्प्रिंग आता है ना ही समर। और जो ऑटम्स में जो आ, क्या होता है कि जो हर ट्रीज़ होते हैं उसमें फ्रूट्स आ जाते हैं, पर सिर्फ जाइंट के गार्डन में ही कुछ भी नहीं आता। वो बहुत ही ज़्यादा सेल्फिश होता है तो वहाँ पर सिर्फ विंटर ही होता है। North wind, hail, frost and snow dance करते हैं ट्रीज़ के आसपास और मज़े करते हैं। एक मॉर्निंग, अब एक दिन क्या होता है कि जो जाइंट होता है वो बेड के ऊपर लेटा ही होता है कि वो सुनता है कि बहुत ही मीठी सी आवाज़ आ रही है। वो सोचता है कि पक्का जो किंग्स की म्यूज़िशियन है वही वहाँ से जा रहे होंगे, रास्ते से गुज़र रहे होंगे। वो बहुत ही मीठी थी, पर उसे लगता है कि नहीं, मेरे गार्डन में तो कोई पक्षी आ ही नहीं सकता। पर वो फिर वो देखता है कि उसी के गार्डन से एक बर्ड की आवाज़ आ रही है और वो बहुत ही अच्छी आवाज़ थी। उसके बाद फिर जो हेल होती है वो रुक जाती है, नॉर्थ विंड भी रुक जाती है। उसके बाद क्या होता है कि परफ्यूम की भी बहुत अच्छी सी स्मेल आ रही होती है, फ्रेगनेंट आ रही होती है। कहाँ से आ रही होती है? फ्लावर से। फिर जाइंट कहता है कि एट लास्ट, अब एंड में कम से कम स्प्रिंग आ ही गया। और फिर वो उछलता हुआ बेड से उछलता है और बाहर जाता है। अब सेकंड पार्ट रीड करते हैं। उसके बाद अब वो बाहर क्या देखता है कि जो दीवार है वहाँ पर एक छोटा सा जैसे यहाँ से होल हो गया है और वहाँ से छोटे-छोटे बच्चे अंदर आ रहे हैं और हर पेड़ के ऊपर एक बच्चा बैठा हुआ है। और जो पेड़ है वो भी अपनी ब्रांचेस अच्छे से हिला रही है, वेव कर रही हैं और उनके ऊपर ब्लॉसम्स भी आ गई हैं। और बर्ड्स भी अब उड़ रहे हैं, वो ट्वीर ट्वीर कर रहे हैं, ट्विटरिंग कर रहे हैं और उसके साथ साथ जो फ्लावर्स हैं वो भी बहुत ही हंस रहे हैं, मज़े कर रहे हैं और ये बहुत ही सुंदर सा सीन था। सिर्फ एक ही कॉर्नर में अभी भी विंटर था और वो कॉर्नर।
तो जो सबसे दूर वाला कॉर्नर था गार्डन का, वहाँ पर एक छोटा सा बच्चा खड़ा हुआ था। वो बहुत छोटा था तो इसीलिए वो ट्रीज़ की ब्रांचेस तक नहीं पहुँच पा रहा था और वो बहुत ही बुरी तरह रो रहा था क्योंकि वो नहीं चढ़ पा रहा था और बाकी सब चढ़े हुए थे। और वो जो ट्रीज़ होता है वो भी फ्रॉस्ट से कवर हुआ होता है, स्नो से कवर हुआ होता है और उसके ऊपर नॉर्थ विंड एंड वगैरह वगैरह वो चढ़े होते हैं। तो क्या होता है कि वो ट्री क्या कह रहा होता है उस बच्चे को कि क्लाइंब अप लिटिल बॉय, कि तुम मेरे ऊपर चढ़ जाओ। वो अपनी ब्रांचेस को बेंड करता है जितना वो नीचे कर सकता था, पर वो बच्चा बहुत छोटा था तो वो नहीं पहुँच पाता। ये देखकर जो जाइंट का हार्ट होता है वो मेल्ट हो जाता है। वो कहता है कि मैं कितना सेल्फिश बन गया था, पर अब मुझे पता चल गया है कि स्प्रिंग क्यों नहीं आ रहा था। फिर वो क्या करता है, जो छोटा सा बच्चा था उसे हेल्प करता है और उसे ट्री के टॉप पे बिठा देता है। तो ऐसे जैसे वो करने जा ही रहा होता है तो क्या होता है कि सब जब जाइंट को देखते हैं वो भागना शुरू हो जाते हैं, पर वो छोटा बच्चा रो रहा था तो उसकी आइज़ में आँसू थे तो वो जाइंट को नहीं देख पाता। जाइंट उसके पीछे खड़ा हो जाता है और वो अपने हाथों से उसको ऊपर उठाता है और उसे प्यार करता है। तो फिर जो बच्चा होता है वो भी अपनी बाजुओं को खोलता है, स्ट्रेच करता है और वो भी जाइंट को हग करता है और उसे किस करता है। फिर वो कहता है कि अब ये गार्डन सिर्फ मेरा नहीं है, ये तुम सबका चिल्ड्रन गार्डन है। वो अपने गार्डन को प्ले ग्राउंड में कन्वर्ट कर देता है। और उसके बाद फिर इतने देर खेलने के बाद इवनिंग में अब जो जाइंट था वो सभी बच्चों को गुड बाय गुड बाय कर देता था। अब क्या होता था कि डेली डेली बच्चे आते थे जाइंट से मिलने के लिए और वो जब वो चले जाते थे जाइंट बस उनसे यही पूछता था कि वो छोटा बच्चा कहाँ है जिसको मैंने प्यार किया था। फिर वो बच्चे कहते थे कि हमें तो उसके बारे में नहीं पता। अब जाइंट बूढ़ा हो चुका था तो एक दिन वो क्या देखता है कि विंटर मॉर्निंग में क्या देखता है कि विंडो के बाहर एक जो एक कॉर्नर है वहीं पे विंडो वगैरह विंटर नहीं है, वहाँ पर पेड़ के ऊपर वाइट ब्लॉजम्स है, उसी के साथ साथ उसकी जो ब्रांचेस है वो गोल्डन है, सिल्वर फ्रूट उसके ऊपर लटके हुए हैं, वो चढ़े हुए हैं और फिर उसके नीचे वो वही छोटा सा बच्चा खड़ा है जिसे जाइंट ने प्यार किया था। जाइंट जल्दी से भागता हुआ बहुत ही खुशी में जाता है नीचे और फिर उसे पूछता है कि तुम इतनी देर से कहाँ पर थे, तुम्हें किसने तंग किया। उसे लगी होती है छोटे से बच्चे को, उसकी जो हाथ होते हैं उसके ऊपर नाखूनों के निशान होते हैं और दो पैरों पर। फिर वो पूछता है कि तुम्हें किसने तंग किया, मुझे बताओ, मैं उसे उससे मैं पूछूँगा वगैरह वगैरह। वो कहता है नहीं, पर ये मुझे किसी ने मारा नहीं है, पर ये प्यार के निशान है।
फिर जो जाइंट होता है वो जो बच्चा होता है वो स्माइल करता है और कहता है, तुमने एक दिन मुझे अपने गार्डन में खेलने दिया था, आज मैं तुम्हें तुमसे भी अच्छे सुंदर वाले गार्डन में लेकर जाऊंगा। और फिर वो दोनों जैसे जाने लगते हैं और जो जाइंट होता है वो पेड़ के नीचे गिरा होता है। उसके ऊपर जो उसके ऊपर जो वाइट फ्लॉजम्स होते हैं वो उसको कवर कर देते हैं, मतलब कि वो पैराडाइज में लेकर गया, उन्हें स्वर्ग में लेकर गया। और अकॉर्डिंग टू मी वो जीसस थे। तो इसके क्वेश्चन आंसर हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thanks for watching.